प्यारे बच्चों, ये आपकी वर्कशीट नंबर 66 है, जो आपके पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर पॉलिटिकल पार्टीज़ यानी कि राजनीतिक दल से ली गई है। और ये आपको आज 17 दिसंबर 2020 को करनी है। एंड स्टूडेंट्स ये आपकी रिवीजन वर्कशीट है, इसमें आपकी रिवीजन चल रही है। वन वन मार्क्स के क्वेश्चन हमने अपनी पिछली वर्कशीट में डिस्कस किए थे। और इस वर्कशीट में हम थ्री टू फाइव मार्क्स और सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों के कार्य बताइए, यानी कि tell the functions of political parties. ये जब हम चैप्टर डिस्कस कर रहे थे तब हमने बहुत अच्छे से किया था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के क्या-क्या काम होते हैं। ये चुनाव लड़ते हैं, यानी कि इलेक्शंस फाइट करते हैं, टू फॉर्म लॉज कानून बनाते हैं, क्योंकि अब आप पूछेंगे कानून कैसे बनाते हैं। जो भी हमारी कार्यपालिका होती है, विधान पालिका होती है, उसमें से पॉलिटिकल पार्टीज़ से ही मेंबर इलेक्ट होकर आते हैं और फिर वही आगे जाकर के पार्लियामेंट में बैठकर हमारे लिए लॉज या कानून बनाते हैं। उसके बाद सरकार बनाना, यानी कि गवर्नमेंट को फॉर्म करते हैं और रन करते हैं उसे। उसके साथ साथ ये अपोजिशन का रोल भी प्ले करते हैं। हमने पढ़ा था अपने चैप्टर में कि दो तरह के दल होते हैं, एक होता है सत्ताधारी दल यानी कि जो इलेक्ट होकर सरकार को चलाता है, और दूसरा होता है विपक्षी दल यानी कि जो सरकार की नीतियों पर निगरानी रखता है, उनके कार्यों पर निगरानी रखता है, जिसे हम विपक्षी दल कहते हैं। ये अपनी पॉलिसीज़ या नीतियों के फेवर में गवर्नमेंट के अगेंस्ट एक जनमत का निर्माण करने में भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, यानी कि ये पब्लिक ओपिनियन फॉर्म करते हैं। नाउ द सेकेंड क्वेश्चन, किसी दल को प्रांतीय या राष्ट्रीय दल मानने का आधार क्या होता है? What is the basis of treating a party national और रीजनल इन इंडिया? भारत में कोई भी दल प्रांतीय है या राष्ट्रीय है, ये हम कैसे डिसाइड करते हैं? तो पहले हम प्रांतीय दल देख लेते हैं। प्रांतीय दल जब किसी राजनीतिक दल को राज्य विधानसभा चुनाव में कुल मतों का कम से कम छः प्रतिशत वोट मिला हो, यानी कि when a party gets at six percent of the total votes of a state assembly elections. जो स्टेट असेंबली इलेक्शंस होते हैं जिसमें वोट डाले जाती हैं, उनमें से जो वैध वोट होती हैं उनमें से पार्टी को सिक्स परसेंट वोट मिलने चाहिए। जिस पार्टी को सिक्स परसेंट या उससे ज़्यादा वोट मिलते हैं हम उसे रीजनल पार्टी मान लेते हैं। जिसे कम वोट मिलते हैं वो किसी भी पार्टी की कैटेगरी में इंक्लूड नहीं होता है। उसके बाद दूसरा एक और कंडीशन है, या तो ये वाली कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए या तो सेकंड है when a party wins at least two seats in a state assembly elections. जब किसी राजनीतिक दल को राज्य विधानसभा चुनाव में कम से कम दो सीटों पर जीत हासिल हुई हो। तो अब आप समझ गए हैं कोई भी दल प्रांतीय है, इसको डिसाइड करने के लिए जो स्टेट असेंबली के इलेक्शंस होते हैं उसमें या तो उनको छः परसेंट वोट मिलनी चाहिए जितने वोट हैं टोटल उसका सिक्स परसेंट, या फिर कोई भी दो सीट्स पर उनको विक्ट्री मिलनी चाहिए, उनकी जीत होनी चाहिए, तभी हम ये कह पाएँगे कि वो प्रांतीय दल है। अब राष्ट्रीय दल होने के लिए क्या कंडीशन है? राष्ट्रीय दल होने के लिए when a political party gets at least at least 6% of the total valid votes in the assembly elections of any four state in the Lok Sabha elections. Lok Sabha के जो इलेक्शंस होते हैं उनमें से उन चुनावों में किन्हीं चार राज्यों में जो विधानसभा चुनाव की कुल वोट होती हैं उसका कम से कम छः परसेंट वोट उस दल को मिलना चाहिए। लोकसभा के इलेक्शंस जब होते हैं उनमें छः राज्य सॉरी चार राज्यों में जितने वोट विधानसभा चुनाव में पड़े हैं उनका कम से कम छः परसेंट इनको मिलना चाहिए और या चार लोकसभा सीटों पर उनको जीत हासिल होनी चाहिए। स्टेट असेंबली इलेक्शंस में केवल स्टेट्स के अंदर दो सीटों पर उनको जीत मिलनी चाहिए। लोकसभा में चार लोकसभा सीटों पर जीत मिलनी चाहिए, ना कि स्टेट्स की। I hope आपको क्लियर होगा students. Now the next question is describe the various types of party system. विभिन्न प्रकार की दलीय व्यवस्था का उल्लेख करो। जैसा कि मैं बोलती हूँ आपको क्वेश्चंस आप डायग्राम फॉर्म में बनाइए, कॉन्सेप्ट मैप, माइंड मैप, इस तरह के प्रोसेस फॉलो कीजिए जिससे आपका क्वेश्चन पेपर नीट, क्लीन और जो आप कहना चाह रहे हो वो आइडिया क्लियर नज़र आएगा, आपका पेपर सुंदर नज़र आएगा, शीट भरी हुई नज़र आएगी और आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर ये क्वेश्चन तीन मार्क्स के क्वेश्चन में आता है तब आप इसको कैसे लिखेंगे।
आप इस तरह से सेंटर में दलीय व्यवस्था फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड, ज़रूरी नहीं है आप ट्रायंगल बनाएँ, आप ओवल शेप बना सकते हो, आप स्क्वायर शेप बना सकते हो, वहाँ आपको डिज़ाइनिंग नहीं करनी है। तो हम बात कर रहे थे दलीय व्यवस्था की, तो तीन प्रकार की दलीय व्यवस्था होती है। एक दलीय व्यवस्था जिसमें एक ही पॉलिटिकल पार्टी होती है, एक ही राजनीतिक दल होता है, जैसे कि चीन। सेकंड नंबर होता है द्विदलीय प्रणाली, यानी कि जहाँ पर दो दल होते हैं और उन दलों के बीच में से ही किसी एक को हम चूज़ करते हैं। और इस तरह की प्रणाली जो होती है वो ब्रिटेन और अमेरिका में देखने को मिलती है, जिसे हम डबल पार्टी सिस्टम बोलते हैं। और तीसरे प्रकार की होती है बहुदलीय प्रणाली, यानी कि आपके सामने बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज़, बहुत सारे राजनीतिक दल होते हैं जिनमें से आप अपनी मर्जी का चूज़ कर सकते हो। और इस प्रकार की जो पार्टी प्रणाली है या जो सिस्टम है मल्टी पार्टी सिस्टम का, ये हमारे भारत और फ्रांस में हमें देखने को मिलता है। Now the next question is, what are the challenges before the political parties in present time? वर्तमान समय में राजनीतिक दलों के समक्ष क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, उनकी व्याख्या करनी है। फर्स्ट है लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी। इसका मतलब आपको समझना है आंतरिक लोकतंत्र का अभाव। कोई भी राजनीतिक दल होता है वो केवल उसके नेता से नहीं बनता है, बहुत सारे उनके फॉलोवर्स होते हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे लीडर्स होते हैं, बहुत सारे अन्य पॉलिटिशियंस होते हैं जो सब मिला करके एक दल बनाते हैं। और जब भी कोई बड़ा पार्टी में जब भी कोई बड़ा डिसीजन लेता लेना होता है, किसकी सीट, कौन सी सीट किसको मिलेगी, कौन इलेक्शन लड़ेगा, कौन प्रचार में हेल्प करेगा, जब ये सब डिसीजंस होते हैं तो ये केवल जो बड़े नेता होते हैं उस पार्टी के, केवल वो डिसाइड करते हैं। तो नीचे वाले जो लोग होते हैं उन्हें अपनी बात रखने का या अपनी बात कहने का, उनकी बात सुनने का भी उनको किसी को भी राइट नहीं होता है, उनसे उनकी इवन सजेशंस भी नहीं मांगे जाते हैं। तो लोकतंत्र का मतलब क्या है कि जनता जो है वो अपने विचार खुलकर रख सकती है। लेकिन आजकल के जो राजनीतिक दल हैं उनमें सारे निर्णय जो प्रमुख नेता होते हैं वही लेते हैं। तो वहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो आंतरिक लोकतंत्र है या इंटरनल डेमोक्रेसी है उसका अभाव है। दूसरा है वंशवादी उत्तराधिकार यानी कि डायनेस्टिक है। इसके अंदर वंशवाद हमने अपने पिछली वर्कशीट की जब हम डिस्कशन कर रहे थे तब हमने पढ़ा था कि एक व्यक्ति के बाद उसी के परिवार का दूसरे व्यक्ति उस उस पार्टी की कमान संभाल लेता है। और हमने एग्जाम्पल देखा था समाजवादी पार्टी का, जिसमें मुलायम सिंह यादव अब अखिलेश यादव हैं, उनकी वाइफ हैं। वैसे ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो इंदिरा गांधी, पहले जवाहरलाल नेहरू थे, फिर इंदिरा गांधी हुई, फिर राजीव गांधी हुए, फिर सोनिया गांधी हुई और अब राहुल गांधी हैं। तो ये जो है ये वंशवाद है। यहाँ पर लोगों को या जो नेता होते हैं उनको आपस में ही इलेक्ट करने का चॉइस ही नहीं होती है, उनको एक फेयर चॉइस नहीं मिलती। उनके पास एक ही ऑप्शन होता है कि उसी के परिवार का लोग, वो भले ही चाहे उसको उतनी नॉलेज ना हो, लेकिन पार्टी की कमान वही संभालेगा। तो वंशवाद जो है वो हमारी राजनीतिक दलों के समक्ष सबसे बड़ी चुनौती है। दूसरा, धन और बल का प्रयोग। इलेक्शंस को जीतने के लिए, पॉलिसीज फॉर्म करने के लिए आपने देखा होगा बूथ कैप्चरिंग या फिर इलेक्शन से पहले पैसे बांटने की, ऐसी बहुत सारी घटनाएँ हम सुनते हैं इलेक्शंस के टाइम पर। तो जो नेता होते हैं वो इलेक्शन को अपने फेवर में करने के लिए, जीतने के लिए बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं और बहुत सारे ताकत का प्रयोग करते हैं, गुंडे आदि बुला करके लोगों को डराने धमकाने का काम करते हैं, जो जो कि एक आप कह सकते हो चैलेंज ही है हमारी पॉलिटिकल सिस्टम के लिए। दूसरा, सार्थक विकल्प का अभाव। हमारे पास मीनिंगफुल चॉइसेस नहीं होती हैं। बहुत सालों तक कांग्रेस ने रूल किया, लोगों को लगा Congress is not not that much better, तो लोगों ने स्विच किया बीजेपी को, भारतीय जनता पार्टी को। अब भारतीय जनता पार्टी जो है उससे भी लोग अनसेटिस्फाइड लग रहे हैं। तो उसके बाद कोई ऐसी बड़ी पार्टी है ही नहीं जिसको लोग अपने प्रतिनिधित्व के रूप में स्वीकार कर सकें। तो वापस से कांग्रेस, कांग्रेस से बीजेपी, हम ऐसे ही खेल खेलते रहते हैं। तो हमारे पास कोई मीनिंगफुल चॉइस नहीं होती, कोई ऐसा सोर्स नहीं होता कि चलो ये नहीं तो ये एक अच्छा ईमानदार ऑनेस्ट इमेज वाला पर्सन है तो चलो हम इसको एक चांस देकर देखते हैं। ऐसी कोई चॉइस हमारे पास नहीं होती है, लिमिटेड चॉइस है। उसके बाद दल के सामान्य सदस्यों की उपेक्षा, ये हम जब ऊपर वाला इशू बात कर रहे थे लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी, तभी हमने बात कर ली है इस इस पॉइंट के बारे में कि जो छोटे-छोटे जो मेंबर्स होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर, उनको टोटली इग्नोर किया जाता है। उनकी सजेशंस, उनके आइडियाज़ के लिए कोई वैल्यू नहीं होती, उनसे केवल काम करवाना होता है, वो केवल प्रचार और प्रसार का काम ही करते हैं। तो these are the main challenges before our political parties in present time. Now the next question is discuss the main ideological elements of the Indian National Congress. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख विचारात्मक तत्वों की आपको विवेचना करनी है। इसमें आपको केवल इम्पॉर्टेंट बात ही बतानी है। जैसे ये इसका सिंबल है, हाथ का निशान, ये सबसे ओल्डेस्ट यानी कि पुराने राष्ट्रीय दलों में से है। 1885 में इसको फॉर्म किया गया था।
भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन यानी कि जो नेशनल मूवमेंट था उसमें बहुत ही अहम भूमिका, इम्पोर्टेंट रोल इसने प्ले किया था। जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में भारत को आधुनिक, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने में भी इनका इम्पोर्टेंट रोल है। Led by Jawaharlal Nehru, the party attempted to make India a modern, secular, democratic republic. और अब ये जो पार्टी है वर्तमान काल में विपक्ष की भूमिका निभा रही है, ऑपोजिशन पार्टी की तरह हमारी पॉलिटिक्स में काम कर रही है। Now the next question is discuss the main ideological elements of Bharatiya Janata Party. अब आपको भारतीय जनता की आइडियोलॉजी को भी इसी तरह से एक्सप्लेन करना है। जो कमल का फूल है ये इनका चुनाव चिन्ह है। 1951 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भारतीय जनसंघ नाम की एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई थी, उसी को पुनर्जीवित करके 1980 में भारतीय जनता पार्टी का गठन किया गया था। In 1951, Bharatiya Jansangh formed by Shyama Prasad Mukherjee revived and formed Bharatiya Janata Party in 1980. प्राचीन संस्कृति से प्रेरणा लेकर मजबूत और आधुनिक भारत का निर्माण करना इनका मुख्य उद्देश्य है। Make a strong and modern nation by taking inspiration from old culture. ये है, ये जो पार्टी है समान नागरिक संहिता में विश्वास करती है, faith in equal code for citizens, यानी कि सबको इक्वली ट्रीट किया जाए, उनका किसी भी तरह से रंग, जाति, कास्ट, क्रीड आदि के बेस पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन उनके बीच में नहीं होना चाहिए। और एट प्रेजेंट ये रूलिंग पार्टी यानी कि सत्ताधारी दल की तरह काम कर रही है। हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो भारतीय जनता पार्टी के ही प्रमुख नेता हैं। Now the next question is what do you understand by coalition government? जो गठबंधन की सरकार है उससे आप क्या समझते हो और इसका क्या रोल होता है, हमें इसकी भूमिका पर चर्चा करनी है। जब चुनाव में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता तो दो या दो से अधिक राजनीतिक दल विकास के साझा कार्यक्रम के साथ मिलकर सरकार चलाते हैं। मान लीजिए कि 240 वोट टोटल हैं और जीतने के लिए हमें इसका हाफ प्लस वन यानी कि 121 सीट्स चाहिए हों, और आप इमेजिन किए कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को 121 सीट्स नहीं मिलती हैं। जैसे हम मान लेते हैं कि जो बीजेपी है उसको 100 सीट मिल जाती हैं और जो आम आदमी पार्टी है उसको 25 सीटें मिल जाती हैं और जो कांग्रेस है उसे 40 सीटें मिल जाती हैं। तो ऐसे में जो बीजेपी है इसको किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं है, यानी कि 121 जो हमें चाहिए डाटा वो किसी के पास नहीं है, तो बीजेपी और आम आदमी पार्टी मिलकर दोनों तब इनके 125 मेंबर हो जाते हैं, जिससे ये बहुमत में आ जाती हैं। तो ये जो मिला, मिलाने की जो ये प्रक्रिया है इसी को हम गठबंधन कहते हैं। तो हम आप समझ गए होंगे कि जब चुनाव में किसी को भी स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता तो दो या दो से अधिक जो राजनीतिक दल हैं वो मिल करके सरकार बना लेते हैं, जिसे हम गठबंधन की सरकार कहते हैं। गठबंधन की सरकारों के कारण राष्ट्रीय दल क्षेत्रीय दलों की अनदेखी नहीं कर सकते। केंद्रीय सरकारों को भी सभी क्षेत्रों के विकास पर ध्यान देना होता है, यानी कि जो छोटे-छोटे राजनीतिक दल होते हैं, जो क्षेत्रीय दल हैं, जो पर्टिकुलर एक क्षेत्र विशेष में पाए जाते हैं, जब उनसे गठबंधन किया जाता है तो उनके एरिया को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते आप। तो जो राष्ट्रीय दल हैं, यानी कि जो राष्ट्र के लेवल पर हैं, केंद्र के लेवल पर हैं, उन्हें छोटे-छोटे दलों से गठबंधन करके इस सबको प्रतिनिधित्व का मौका मिल जाता है। When no party gets a clear majority in elections, two or more political parties run the government in collaboration with the common program of development is known as coalition government. At central level, India had a long history of coalition governments in 1989 to 2014. Regional party plays important role in coalition government it and it helps to strengthen democracy. Due to coalition government, national parties cannot ignore regional parties. The central government now have to listen to the voices of all areas due to the coalition government. अब coalition governments का जो फ़ायदा होता है वो पर्टिकुलर क्षेत्रीय पार्टियों को ही होता है, क्योंकि जो सरकार है वो उन्हों उनको इग्नोर नहीं कर सकती, उनको नेग्लेक्ट नहीं कर सकती हैं और उनकी बात को भी उनको अब सुनना पड़ेगा, क्योंकि उनको मिलकर सरकार चलानी है। यदि वो मिलकर सरकार नहीं चलाएंगे या उनकी बात नहीं सुनेंगे तो वो अपना जो मेंबर्स हैं उनको वापस बुला लेंगे, जिससे सरकार गिरने की संभावना रह जाती है। Now what is the meant by regional political party? जो प्रांतीय दल होते हैं उससे आप क्या समझते हो, और किसी भी राजनीतिक दल को प्रांतीय दल का दर्जा कब दिया जा सकता है, ये हम डिस और जो लास्ट वाला है वो हम डिस्कस कर चुके हैं आप इस इसी worksheet में।
पहले हम बात कर लेते हैं प्रांतीय दल की। लोगों का एक ऐसा संगठित समूह जिसके सदस्य किसी साझी विचारधारा में विश्वास करते हैं, प्रांतीय दल कहलाते हैं। An organized group of people whose members believe in a common ideology or they have some political outlook are called provincial parties. यानी कि लोगों का एक ऐसा समूह जिनकी विचारधारा आपस में मेल खाती है और उन्हें उनका जो बेनिफिट है, जो लाभ है, वो भी एक ही दृष्टिकोण है उनका उस लाभ को लेकर के, तो वो मिल करके जो दल बना लेते हैं उसे प्रांतीय दल कहते हैं। और ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो स्टेट असेंबली इलेक्शंस होते हैं उनमें यदि उनको कुल मतों का छः प्रतिशत मिल जाता है या फिर दो शीट्स पर वो जीत जाते हैं तो हम उनको प्रांतीय दल का दर्जा दे देते हैं। The rise of regional parties has led to strengthen of federation and democracy in our country. Do you agree with the statement? Bharat में क्षेत्रीय दलों के उभार ने संघवाद एवं लोकतंत्र को मजबूत किया है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? हम बिल्कुल सहमत हैं। अभी मैं क्वेश्चन दिखा देती हूँ। ये जो पॉइंट्स हमने पढ़े हैं ये इसी क्वेश्चंस के अंदर भी आप ऐड कर सकते हो। जैसे तीन दशकों से क्षेत्रीय दलों की संख्या में वृद्धि हुई है, यानी कि पिछले थ्री डिकेड्स से लगातार जो रीजनल पार्टीज़ हैं उनके, उनकी संख्या में इजाफा हुआ है, जिससे जो हमारी पार्लियामेंट है, जो संसद है, उसके अंदर डाइवर्सिटी यानी कि विविधता आ गई है। पहले केवल एक या दो मुख्य पार्टी ही वहाँ पर रहते थे, अब जैसे ही कोएलिशन गवर्नमेंट बनना शुरू हुई है तो उससे जो गठबंधन वाला जो टॉप इशू आया है, जो अलायंस बनाने का जो नया एक नई पॉलिटिक्स आई है, उससे जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ गई है। जब भी कोई क्षेत्रीय दल राष्ट्रीय दल को स्पष्ट यानी कि क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिलती तो वो क्षेत्रीय दलों के साथ आकर के गठबंधन कर लेते हैं। और 1996 से गठबंधन की ये जो नई पॉलिटिक्स है, alliance, new politics of alliance, इसको बल मिला है। तब से हमें लगता है कि भारत में जो क्षेत्रीय दल हैं उनसे संघवाद और लोकतंत्र को बहुत मजबूती मिली है। संघवाद का मतलब होता है जब सरकार की जो ताकत होती है उसको दो या दो से अधिक स्तरों पर विभाजित कर देते हैं। ठीक है। Now the next question is name any two regional parties of Tamil Nadu with their symbols. Tamil Nadu के किन्हीं दो प्रांतीय दलों का नाम आपको चुनाव चिन्ह के साथ बताना है। तो ये है ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, जिसका लोकप्रिय नाम है अन्ना द्रमुक। ये तमिलनाडु और पुदुचेरी का राजनीतिक दल है। इसकी स्थापना 1972 में हुई थी और की किसने थी, जो अभिनेता भी थे और राजनीतिक थे, एम जी रामचंद्र, और ये इनका चुनाव चिन्ह है।
मैंने इन्फॉर्मेशन आपको सारी दे दी है बेटा, लेकिन आपको केवल दो नाम और उनके दल लिख उनके चुनाव चिन्ह लिखने हैं तो आप पॉलिटिकल पार्टी का नाम और उसका चुनाव चिन्ह भी से भी काम चला सकते हैं। सेकंड है द्रविड़ मुनेत्र कज़गम, जिसको द्रमुक या डी एम के बोलते हैं, वो अन्ना द्रमुक है, ये केवल द्रमुक है। और इसका चुनाव चिन्ह है उगता हुआ सूर्य। इसकी स्थापना 17 सितंबर उन्नीस सौ उनचास यानी 1949 में हुई थी। चुनाव चिन्ह यहाँ लिखा हुआ है। इसके संस्थापक अध्यक्ष जो थे वो थे सी एन अन्नादुराई और वर्तमान अध्यक्ष हैं इसके एम के स्टालिन। ये सामाजिक लोकतंत्र और समानता की विचारधारा में विश्वास करते हैं। अब आपका लास्ट क्वेश्चन बच जाता है सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस। ये पैराग्राफ में ही है और इसको, इसके क्वेश्चंस आपको यहीं से मिल जाएँगे, तो मुझे नहीं लगता इसको कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर आप मिल जाते हैं और गद्यांश का सार अपने शब्दों में लिखना होता है, तो आप समझ लीजिए ये छः से सात लाइन है, तो जब आप सार लिखेंगे तो आपका जो सार है वो तीन से चार लाइन में आ जाना चाहिए, उससे ज़्यादा आपका नहीं होगा। और ये आप हिंदी में गद्यांश का सार लिखना, पोएम का सार लिखना बहुत अच्छे से कर चुके हो बेटा। आ, फिर भी मैंने जो ब्रीफ थी वो मैंने बाद में ऐड कर दी है। ये हिंदी वालों, ये स्पेशली हिंदी वाले स्टूडेंट्स के लिए उनके लास्ट क्वेश्चन का आंसर है जिसमें गद्यांश का सार दिया गया है, और ये इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए उसका सार है। आई होप आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इन केस यदि आपको कोई भी डाउट है you can ask me.